हिंदी की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियोज़ की जानकारी भी आपको मिलती रहे, इसके लिए घंटी भी दबाएँ।
कृपा शंकर श्रीवास्तव लिखते हैं, लगाते मत रहो हरदम ख्यालों में मियाँ गोता, बिना रब की रज़ा के सच कहें कुछ भी नहीं होता। और जियो बेफिक्र दुनिया में न पालो आग चिंता की, जो ये करते तो वो होता, जो वो करते तो ये होता। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से सृजन की टेस्ट सीरीज़ के भाग छियालीस के अंदर। मैं हूं आपका दोस्त आदि गणेश। मुझे ये तो नहीं पता कि आपको मुझ पर, हमारी कक्षाओं पर कितना भरोसा है, लेकिन मैं आपको इतना यकीन दिला सकता हूं कि हम जो आपको मैटर दे रहे हैं ये बहुत ही श्रेष्ठ मैटर है। इससे लगभग सभी प्रश्न आ जाएंगे आपकी परीक्षा में, ये मेरा विश्वास है। और जल्द ही कुछ इस तरीके से मॉडल पेपर तैयार हो रहे हैं ताकि उससे आपका सारा रिवीजन भी हो जाएगा और वो जो मेडल मॉडल पेपर तैयार होंगे उनमें से लगभग सभी प्रश्न आपकी परीक्षाओं में आएंगे, ये तय मान के चलें आप। बस आपसे ज़रा सी शिकायत है मुझे, वो शिकायत इतनी है कि हमारे द्वारा इतनी मेहनत की जा रही है आपके लिए, तो आप भी थोड़ी सी मेहनत करें। जब भी वीडियो देखें पाँच दस मिनट लगेंगे। जितने भी आपके ग्रुप हैं, व्हाट्सअप, फेसबुक, जहाँ पर भी, सभी में शेयर करें, सभी लोगों को जोड़ें ताकि अच्छी चीज़ें बहुत लोगों तक जुड़ेगी तो और मज़ा आएगा। और परीक्षा के बाद में एक बड़ा आयोजन भी रखने की योजना है हमारी, तो सभी को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। चलिए शुरुआत करते हैं। आत्म परिचय एक गीत हरिवंश राय बच्चन कृत है, वहाँ से प्रश्नों की। हरिवंश राय बच्चन का जन्म कब हुआ? 27 नवंबर 1907 को। अगर हम बात करें इनका जो आत्मकथा रचित है वो कितने खंडों में? चार खंडों में। चार खंडों का सन क्रम पूछ लिया जाता है तो ध्यान रखें। क्या भूलूं क्या याद करूं उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रथम खंड, नीड़ का निर्माण फिर फिर 1970, बसेरे से दूर 1977, दस द्वार से सोपान तक उन्नीस सौ पिचासी। अगर इनके काव्य संग्रह की बात की जाए, कई बार काव्य संग्रह और उनका रचनाकाल पूछा जाता है, तो मधुशाला 1935, मधुबाला 1938, मधुकलश 1938, निशा निमंत्रण 1938, एकांत संगीत उन्नीस सौ उनतालीस, मिलन यामिनी 1950, हलाहल 1950, दो चट्टाने उन्नीस सौ पैंसठ। चौथा है हरिवंश राय बच्चन का संपूर्ण जो वांग्मय बच्चन ग्रंथावली के नाम से कितने खंडों में प्रकाशित हुआ है? दस खंडों में प्रकाशित हुआ है। मैं जग जीवन का भार लिए फिरता हूँ, उपयुक्त पंक्ति में जग जीवन का भार किसे कहा गया है? उत्तरदायित्व को कहा गया है।
छठा है, नादान वही है हाय जहाँ पर दाना, उपयुक्त पद में दाना शब्द का अर्थ है ज्ञानवान। उन्मादों में अवसाद लिए फिरता हूँ, यहाँ पर कौन सा अलंकार है? विरोधाभास अलंकार। जब भव सागर तरने को जग, यहाँ मिसटाइप हो गया, जग भव सागर तरने को नाव बनाए, यहाँ पर भव सागर में अलंकार है रूपक। पाठ में आए सांसों के दो तार जो शब्द हैं ये किसके प्रतीक है? जीवन के। दसवां है, मैं निज रोदन में राग लिए फिरता हूँ, शीतल वाणी में आग लिए फिरता हूँ। तो यहाँ पर रोदन में राग और शीतल वाणी में आग लिए फिरता हूँ, कौन सा अलंकार है? विरोधाभास अलंकार। कि वाणी शीतल है फिर भी आग और रो रहा है फिर भी राग, तो विरोध हो रहा है यहाँ पर, तो विरोधाभास अलंकार हो जाएगा। पाठ में बच्चन जी ने जीवन में क्या आवश्यक माना है? तो बच्चन जी ने पाठ में बताया कि जीवन के अंदर प्रेम और मस्ती रहना बहुत ज़रूरी है। कवि ने, यहाँ पर मिसटाइप हो गया, कवि ने संसार को मूर्ख क्यों कहा है? तो कवि ने संसार को मूर्ख इसलिए बताया है क्योंकि वह सांसारिक ज्ञान के पीछे दौड़ता रहता है। तेरहवां है, जब कवि रोता है तो संसार कवि के रोने को क्या कहता है? गीत गाना। कि मैं तो रोता हूँ और जग क्या कहता है कि गीत गा रहा है। बच्चन को किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया? दो चट्टाने पर। और कब नवाजा गया ये आप बताइएगा। मैं दोनों में मग्न रहा करता हूँ, पंक्ति में दोनों से क्या आशय है? सुख और दुख से, कि दोनों स्तुतियों में मग्न रहा करता हूँ। सोलह नंबर है, आत्म परिचय का प्रधान गुण है माधुर्य गुण। आत्म परिचय कविता में किस रस का अधिक प्रयोग हुआ है? श्रृंगार का। कवि किसे भुलाना चाहता है? सीखे हुए ज्ञान को। प्रवासी की डायरी के रचनाकार हैं हरिवंश राय बच्चन। अगर हम बात करें हरिवंश राय बच्चन के प्रमुख निबंध संग्रहों की, तो नए पुराने झरोखे और टूटी फूटी कड़ियाँ। शुक्रिया दोस्तों, ये थे कुछ विशेष प्रश्न। वीडियो को आपको लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सब्सक्राइब करवाना है आपको।